तो MP board के class 10th के सभी विद्यार्थी, जिस घड़ी का बेसब्री से आपको इंतजार था, जी हाँ, एकदम रियल पेपर आपका 6 जनवरी के दिन का एकदम रियल पेपर यहाँ पर लेकर आ चुका हूँ। यदि पिचहत्तर में से पिचहत्तर नंबर आपको वास्तव में चाहिए तो आप इस पेपर में बताए गए सभी क्वेश्चनों को अच्छे से कंप्लीट कर लीजिएगा। कोई विलयन जो है लाल लिटमस को नीला कर देता है तो उसका पीएच मान क्या होगा? तो देखिए लाल को नीला कर रहा है, स्वाभाविक बात है वहाँ क्षार है और क्षार का जो पीएच मान होता है वो होता है 10, ठीक है। तो यहाँ पर पहले का दा एकदम राइट रहेगा। मनुष्य के वृक्क में वृक्क एक तंत्र का भाग है, वो कौन सा है? तो वो है आपका उत्सर्जन, ठीक है। द्रव अवस्था में थोड़ा सा यहाँ पर बड़ा कर लेते हैं, एक एक चीजों को क्लियर करूंगा, बिल्कुल चिंता मत करिए, मेरी जवाबदारी रहेगी आपको अच्छे अंक दिलवाने की, ठीक है। द्रव अवस्था में पाई जाने वाली धातु है तो वो है मरकरी। लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक, लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक क्या है? डाइऑप्टर है। अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी में परिवर्तन किया जाता है किसके द्वारा? पश्चाभी द्वारा। जीवाश्म ईंधन है तो देखिए जीवाश्म ईंधन है कोयला एवं पेट्रोलियम। अगला देखते हैं, यहां से देखिए अगला है सातवां, ठीक है। ये क्या कह रहा है, थोड़ा सा अच्छे से क्लियर नजर आ रहा होगा, ठीक है आपको। यहां पर देखिए, निम्न में से आहार श्रृंखला का निर्माण करते हैं कौन करता है? तो देखिए घास, बकरी तथा मानव, इसका एकदम राइट रहेगा। मानव नेत्र के जिस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है वो कौन सा भाग है? तो वहां है आपका दृष्टि पटल, ठीक है। जो दूसरे प्रकार का पेपर है उस वीडियो की लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, अच्छे से उसे भी आप कंप्लीट करिएगा, ठीक है, क्योंकि दोनों में से आपके जिलों में कोई सा भी पेपर फंस जाएगा। न्यूक्लैंड ने रिक्तिस्थान का सिद्धांत दिया तो अष्टक, अष्टक सिद्धांत, अष्टक सिद्धांत दिया, ठीक है। तो क्षैतिज पंक्तियों या फिर अष्टक नियम, ठीक है, क्या बोल सकते हैं आप दूसरा नाम इसका अष्टक नियम। क्षैतिज पंक्तियों को क्या कहते हैं? तो आवर्त कहते हैं। क्या कहते हैं भैया? आवर्त, ठीक है। अपशिष्ट पदार्थों का शरीर से बाहर निकलना उत्सर्जन कहलाता है। क्या कहलाता है? उत्सर्जन। विद्युत विभव का एसआई मात्रक वोल्ट। आधुनिक आवर्त सारणी, आधुनिक जो आवर्त सारणी में कितने समूह हैं? 18 समूह हैं। सामान्य दृष्टि के वयस्क के लिए सुस्पष्ट दर्शन की अल्पतम दूरी तो हो जाएगी 25 सेंटीमीटर। मछली के हृदय में रिक्तिस्थान कोष्ठ होते हैं तो दो, कितने कोष्ठ होते हैं? दो।
यहाँ पर है में ऊर्जा का प्रवाह एक ही दिशा में होता है। अब किसमें ऊर्जा का प्रवाह एक ही दिशा में होता है? तो यहाँ पर देखिए भोजन श्रृंखला, जिसका नाम होता है दूसरा आहार श्रृंखला, भोजन श्रृंखला, ठीक है। चलिए साधारण नमक का फॉर्मूला, तो साधारण नमक का जो फॉर्मूला वो इस पेज पर है, इसे कहते हैं NaCl, ठीक है, ये हो गया NaCl। दूसरा है आयोडीन अधातु तत्व, तो आयोडीन अधातु तत्व जो है वो होता है चमकीला। चुंबकीय पदार्थ जो है, चुंबकीय पदार्थ जो है वो होते हैं लोहा। तो यहाँ पर देखिए ये तीसरा है, थोड़ा सा एक दूसरे पेज पर आ गया इसलिए दिक्कत आ रही है, ठीक है, ये लोहा हो गया है। और यहाँ पर पलकों का झपकना जो है ये चौथा, पलकों का झपकना चौथे का एग्जाम्पल आपके पास यहाँ पर प्रतिवर्ती क्रिया। तो देखिए आप बढ़िया से यहाँ से स्क्रीनशॉट लीजिए, ठीक है, अच्छे से कंप्लीट करेगा यार। हमारा मेन उद्देश्य यही है कि आप अच्छे अंक प्राप्त करें, ठीक है। मैंने अभी आपको बताया जैसा कि देखिए ये मोटर, ये एक और हमारे पास जो सेट आपका प्राप्त हुआ है पेपर का, वो ध्यान से समझिए, इसमें जो जोड़ी है वहां देख लीजिए, यहाँ अलग तरह की जोड़ी है और इसकी जोड़ी अलग है, यानी कि दोनों पेपर को आप देख लीजिएगा अच्छे से, फिर जाकर आपको पूरे अंक प्राप्त होंगे। इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी आपको, ठीक है। चुंबकीय पदार्थ हो गया, पलकों का झपकना हो गया, अनुवांशिक पदार्थ जो है वो कहलाता है डीएनए, ये पांचवा हो गया। गंगा की सफाई उन्नीस सौ पिचासी, विभवांतर का मापन सातवां, विभवांतर का मापन हो गया सातवां वोल्ट मीटर। समजात अंग, समजात अंग जो है वो हमारे हाथ और कुत्ते के अग्रपाद, तो ये हो गया आपका आठवां। दर्पण सूत्र किसे लिखिए, तो दर्पण फॉर्मूला यहाँ पर आपको बताना है। दर्पण फॉर्मूला जो है सभी जानते होंगे, वन बटा एफ बराबर वन बटा वी प्लस वन बटा यू, ठीक है। चलिए इसके बाद में अगला है दो जीवाश्म ईंधनों के नाम आपको बताने हैं। तो दो जीवाश्म ईंधनों के जो नाम है वो है कोयला एवं पेट्रोलियम। तो यहाँ पर लिख दीजिएगा कोयला और पेट्रोलियम, ठीक है। मनुष्य में आयोडीन की कमी से होने वाला रोग, तो घेंगा रोग होता है। मनुष्य में आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है भैया? घेंगा। चुंबक के कितने ध्रुव होते हैं? चुंबक में दो ध्रुव होते हैं। कितने? दो ध्रुव। अनुवांशिकी के जनक ग्रेगर जॉन मेंडल, देखिए यहां पर आ जाएगा ग्रेगर जॉन मेंडल, ठीक है। विद्युत आवेश का मात्रक, तो विद्युत आवेश का मात्रक होगा कुलाम। क्या होगा विद्युत आवेश का मात्रक? कुलाम, ठीक है। वायु की उपस्थिति में होने वाले श्वसन को क्या कहते हैं? वायवीय श्वसन। क्या कहते हैं? वायवीय श्वसन। शुद्ध जल का पीएच मान, तो शुद्ध जल का पीएच मान होता है सात। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव में देखिए अवतल दर्पण की मुख्य फोकस की परिभाषा आपको देनी है, ठीक है, अच्छे से कंप्लीट करेगा भैया। फिर मैं बोल रहा हूँ हमारा मेन उद्देश्य यही है कि आप अच्छे से पढ़ाई करें, अच्छे अंक प्राप्त करें, ठीक है। यहाँ जो चैनल है यहाँ मुख्य रूप से आप सब जानते भी हैं कि ये class 10th और नाइन्थ के लिए ये चैनल है, ठीक है। दो मीटर फोकस दूरी वाले अवतल लेंस की क्षमता ज्ञात कीजिए। लेंस की क्षमता से आप क्या समझते हैं, आवर्धन किसे कहते हैं, तेल एवं वसा युक्त पदार्थों को नाइट्रोजन से क्यों प्रभावित किया जाता है, विकृत गंधिता को उदाहरण सहित बताना है, प्लेटिनम, सोना एवं चांदी का उपयोग आभूषण बनाने के लिए किया जाता है, रासायनिक गुणधर्म के आधार पर धातु और अधातु में कोई दो अंतर, निम्न पदों को परिभाषित कीजिए, खनिज, अयस्क, ठीक है, और यहाँ पर गैंग और ध्वनिक की परिभाषा लिखनी है, जनन क्यों आवश्यक है, ठीक है। इन सभी क्वेश्चनों का सॉल्यूशन भी इसी चैनल पर आपको मिल जाएगा, ठीक है। हमारा जो ncert coaching चैनल है उस चैनल पर इसके सारे विज्ञान का टेंथ क्लास को पढ़ाया जाता है, इस पर आप अच्छे से कवर कर लीजिएगा भैया। हम हमारा उद्देश्य यही है कि आप जीवन में अच्छी तरक्की करें, तभी जाकर हमारी मेहनत सार्थक होगी, ठीक है। गुणसूत्र किसे कहते हैं, अनुवांशिक विभिन्नताएं किसे कहते हैं, और यदि आप एक महत्वपूर्ण सूचना मैं दे दूं, यदि आप वार्षिक परीक्षा की अच्छी से तैयारी करना चाहते हैं तो जैसे ही अर्धवार्षिक परीक्षा आपकी नौ जनवरी के दिन खत्म होगी, एक दिन का आप रेस्ट लीजिएगा दस तारीख का, ग्यारह के दिन से हम आपको चार तरह के मॉडल पेपर देंगे जो मैंने खुद ही बनाए हैं, ठीक है। चार पाँच साल का अनुभव है कोचिंग का, कोई दिक्कत नहीं है। हर वर्ष कोचिंग से 95, 97 परसेंटेज ऑफलाइन कोचिंग की बात कर रहा हूँ मैं, ऑनलाइन कोचिंग की, ऑनलाइन तो बहुत सारा फर्जीवाड़ा चलता है, ठीक है। ऑफलाइन कोचिंग में 95, 97 इस तरह की परसेंटेज जाती है, ठीक है। तो मैं चाहता हूं कि ऑनलाइन भी आप मेरे द्वारा पढ़कर, कोई शुल्क आपसे नहीं ले रहा हूं, एक रुपया कोई किसी को शुल्क भी आपको नहीं देना है, ठीक है। तो एकदम फ्री में आपको सारी चीज़ें कर, कवर कराऊंगा। चैनल को केवल सब्सक्राइब करिएगा, उसके अलावा कुछ नहीं करना है, ठीक है। लोहे को जंग से बचाने के दो तरीके, उभयधर्मी ऑक्साइड, ठीक है, उभयधर्मी ऑक्साइड क्या होते हैं, दो उभयधर्मी ऑक्साइडों के नाम उदाहरण सहित, हमारे अमाशय में अम्ल की क्या भूमिका है, ठीक है भैया। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सत्रह में देखिए, किण्वन, किण्वन से आप क्या समझते हैं। देखिए इनमें से कौन सा भौतिक परिवर्तन है, कौन सा रासायनिक, पेट्रोलियम, पेट्रोल का वाष्पीकरण, एलपीजी का दहन, किसी लोहे की छड़ का रक्त तृप्त होना, दूध का दही जमना, ठोस अमोनियम क्लोराइड का ऊर्ध्वपातन, ठीक है। यहाँ से ये पादप हार्मोन्स के नाम और कार्य और निम्नलिखित हार्मोन्स के प्रत्येक का एक एक कार्य लिखना है, ठीक है। थायरोक्सिन, एड्रेनलिन, टेस्टोस्टेरोन, ठीक है भैया। इसके बाद में प्रिज्म से प्रकाश के अपवर्तन का नामांकित चित्र है, कोलाइडी विलयनों में प्रकाश के प्रकीर्णन का आरेख, धमनी और शिरा में अंतर, वायवीय और अवायवीय शोषण में अंतर, ठीक है, इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना बतानी है इसकी। और क्वेश्चन नंबर जो बाईस है उसमें है उदासीनीकरण अभिक्रिया को उदाहरण सहित समझाना है।
और निम्न के सूत्र लिखिए, विरंजक चूर्ण, प्लास्टर ऑफ पेरिस। और आप जानते हैं अंतिम जो है बड़ा ही महत्वपूर्ण है, वार्षिक परीक्षा में भी आता है, धोने का सोडा और बेकिंग सोडे के कोई दो उपयोग, दो दो उपयोग आपको बताने हैं।